Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ यम्मी यम्मी सा पालक चिकन की रेसिपी। देखिए मैं बना चुकी हूँ, इतना टेस्टी, इतनी वैरायटी, और आप कभी खाए नहीं होंगे, इतना टेस्टी लगता है। जो रेस्टोरेंट में मिलता है उससे भी कहीं गुना ज़्यादा मस्त बना हुआ है। मैं इसको टेस्ट करके बताती हूँ। देखिए इतना हेल्दी है और इतना टेस्टी है, आप खुद बोलोगे वाह, हम्म, बहुत ही अच्छा बना है जी। इतना टेस्टी है कि जल्दी ही बन जाता है। चले बनाते हैं, लेट्स गो। सबसे पहले ये पालक है, मैं तीन गड्डी पालक लेके साफ़ करके रखा है। यह है गरम मसाले पूरे, इन सबको पीस लेना है। यह है बड़े कढ़ाई में मैंने पानी लिया है दो तीन कप, उसके अंदर पालक तीन कप और धनिया पत्ती एक कप और तीन हरी मिर्चें। इन्हें गर्म पानी में थोड़ा सा इनको बॉयल्ड होने देना है, ज़्यादा बॉयल्ड होने नहीं देना, नहीं तो पालक का कलर काला पड़ जाएगा। फिर बता रही मैं आपको। देखिए एकदम हल्का सा बॉयल्ड आ गया कि नहीं, इस स्टेज पे इसको निकाल के ठंडे पानी में डाल देना है पालक, मिर्ची और धनिया पत्ती को। फिर एक कढ़ाई में मैंने चार चम्मच तेल, चार पाँच चम्मच तेल लिया है, उसके अंदर लौंग इलायची एक दो डाला है और चार बड़े ऑनियन स्लाइस में काट के डाला है। ऑनियन भून लीजिए अच्छे से लाल होने तक। इसको अच्छे से भून लेना है हमें लाल होने तक। देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से लाल हो गया। जो हमने मसाला मैंने दिखाया था टमाटर हरी पूरा गरम मसाला का, उसी का पिसा हुआ पेस्ट है ये डाल दीजिए। मैं पूरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी आपको क्या क्या मैंने खड़े मसाले लिए, बहुत ही कम खड़े मसाले लिए हैं। इन सबको अच्छे से मसाला पीसने के बाद टमाटर के साथ पीसने के बाद इसको अंदर डाल के इसे अच्छे से भूनना है हमें। मसाला का कच्चापन जाने देना है, उतना अच्छे से भूनना है। उसके बाद इसके अंदर डालूंगी आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल रही, क्योंकि मिर्चियाँ डाले हैं हमने पहले से, और आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच धनिया पाउडर। इन्हें डाल के इन्हें अच्छे से एकदम तेल छूटने तक मस्त भून लेना है, एकदम से कच्चा फ्लेवर नहीं रहे, इसका तेल निकल पूरा, मतलब पानी इसका सोख जाए उतना अच्छा भूनना है। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखिएगा। देखिए मस्त भुन गया है, इसका तेल बाहर निकल रहा है। इस स्टेज पे पालक जो हमने पानी में डाल के रखा था ना ठंडा करके, उसको पीस लेना है। पीस के इसका पेस्ट इसमें डाल देना है। भाई पालक चिकन बोले हैं तो पालक तो पड़ेगा ही, इतना टेस्टी लगता है कि आप बोलोगे वाह क्या मस्त लग रहा है कॉम्बिनेशन। इसको डाल के इसे अच्छे से मिला लेंगे। मिला लेने के बाद इसे बॉइल्ड होने देना है, अच्छे से पकने देना है। दस मिनट तो इसको उबालाने देना पालक को, ढकना नहीं है, ढकेंगे तो काला पड़ जाएगा ये, ढकना नहीं है। जैसे दस मिनट बॉइल्ड हो रहा है फिर ये हम लोग चिकन डाल लेंगे। मैं डाल रही हूँ एक के जी चिकन है ये, ये मैं डाल ले रही हूँ।
आपको जितना क्वांटिटी चाहिए आप उतना डाल सकते हैं। पालक भी आप अपनी क्वांटिटी के अनुसार, ये तीन कप ले रही हूँ पालक, तीन गड्डी मैं चिकन एक किलो ले रही हूँ। आप जितनी जितना चिकन लोगे उसके अनुसार आप पालक एडजस्ट कर सकते हैं। इसको चिकन डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद है ना, अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो दस मिनट तक इसको पकने देंगे हम लोग, है ना। मीडियम हीट ऑयल पे, मतलब मीडियम आंच पे इसको अच्छे से पकने देना है हम लोग को। ढकना नहीं है, ढकेंगे तो पानी भी ज़्यादा हो जाएगा और कलर भी चेंज हो जाएगा। पानी इसलिए ज़्यादा हो जाएगा पत्तेदार सब्जी है ना, खूब पानी हो जाता है, इसलिए ढकना नहीं है इसे। इसे अच्छे से मीडियम हीट पे इसको अच्छे से थोड़ा दस मिनट तक पकने देना चिकन को। जैसे ही पक रहा है, देखिए मस्त तो खुशबू आ रही है जी, क्या बताऊँ मैं आपको, मस्त लगता है। देखिए इसको अच्छे से पक रहा है। इसके बाद इसके अंदर डालूँगी थोड़ा सा और पानी ताकि वो अच्छे से पक सके। जो पालक मैंने उबाला था ना, वो पानी फेंकना नहीं है, वही पानी है ये ये एक कप पे डाल रही हूँ मैं। आपको चाहे तो और ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन एक कप बचा था, वो पालक उबाल उबालने के रखने के बाद वो पानी बचता ना, वो फेंकना नहीं है, उसमें बहुत विटामिन होते हैं, वही डाल दिया मैंने। डाल के इसे फिर से हम लोग को मीडियम हीट ऑयल पे, मीडियम आँच पे इसको अच्छे से पकने देना है। ढकना है, बताती देखिए किस तरह ढकना है इसको। देखिए ये ढक्कन लगा है, इसको थोड़ा सा ऐसा गैप रखना है ताकि पूरा मतलब भाप पूरा भर के इसको पानी ना हो जाए, इसलिए ऐसे ढक्कन निकाल के थोड़ा सा पकाना है ऐसे, ताकि पक भी जाएगा और वो पानी पानी भी ज़्यादा नहीं होगा। याद रखेंगे ना। दस मिनट बाद इसको मैंने खोला है, देखिए कितना मस्त पक गया है। ऑयल पूरा ऐसा रिलीज़ होने तक पकाना है हमें, चिकन पकना ज़रूरी है। देखिए ऑलमोस्ट रेडी हो गया है, इतना टेस्टी और इतना अच्छा, और देखने में भी देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। लग रहा है ना किसी रेस्टोरेंट से मंगाया है, नहीं आपने बनाया है। और ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स करके बिल्कुल बताइएगा। आपको अगर ये वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा कैसा बना आप सभी पालक चिकन की रेसिपी। उसके बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी इसको क्रश करके डाली, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और खुशबू भी। इसको डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और लास्ट को मैं डाल रही हूँ किंग ऑफ द इंग्रेडिएंट्स क्या, एक दो चम्मच घी। जी घी डालिएगा, इतना अच्छा टेस्ट, इतना अच्छा अरोमा लगता है, एकदम पक्का मज़ा आ जाएगा। असल ढाबा स्टाइल खा रहे हैं आप करके। घी नहीं है तो बटर डाल दीजिए आप, बड़ा अच्छा लगेगा वो भी। डाल के इसको मिक्स करके रेडी हो गया टेस्टी टेस्टी पालक चिकन की रेसिपी। ट्राई करेंगे ना। Thanks for watching.